वीडियो में हम friedel-crafts acylation के बारे में स्टडी करेंगे, साथ ही इस रिएक्शन के मैकेनिज्म में जितने स्टेप इन्वॉल्व हैं उनके बारे में भी स्टडी करेंगे। friedel-crafts acylation रिएक्शन में जब हम बेंजीन का रिएक्शन एसिटाइल क्लोराइड के साथ कराते हैं in the presence of aluminium chloride, तो इस रिएक्शन में हमें एसिटोफिनोन प्राप्त होता है, साथ ही बाई प्रोडक्ट में HCl का निर्माण होता है। friedel-crafts acylation रिएक्शन एक electrophilic substitution रिएक्शन होता है। electrophilic substitution रिएक्शन में इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम पे। इलेक्ट्रोफाइल पॉजिटिव चार्ज स्पीसीज होता है, अर्थात उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, या फिर हम ये कह सकते हैं इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन लवर होता है। इलेक्ट्रोफाइल उस ग्रुप पे अटैक करता है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम हो। बेंजीन के पास तीन पाई बॉन्ड है, अर्थात छः पाई इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा बेंजीन रिंग पे इस रिएक्शन में और हमारा प्रोडक्ट बनेगा एसिटोफिनोन। जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, बेंजीन electrophilic substitution रिएक्शन देता है। electrophilic substitution रिएक्शन के मैकेनिज्म में तीन स्टेप इन्वॉल्व होते हैं। फर्स्ट स्टेप में हम इलेक्ट्रोफाइल का फॉर्मेशन करते हैं, सेकेंड स्टेप में इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम पे, एवं थर्ड स्टेप में loss of proton. Friedel Crafts acylation reaction के मैकेनिज्म की स्टडी करते हैं। फर्स्ट स्टेप में हम इलेक्ट्रोफाइल का फॉर्मेशन करेंगे। friedel-crafts acylation रिएक्शन में हमारा इलेक्ट्रोफाइल है C H three C double bond O. अपने डिस्प्ले पे इस रिएक्शन को देख पा रहे होंगे, इसमें जो एल्युमिनियम ट्राइक्लोराइड है यह लुईस एसिड है, अर्थात इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है। साथ ही जो क्लोरीन एटम होता है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है। क्लोरीन एटम कार्बन का इलेक्ट्रॉन लेकर सी एल माइनस के रूप में वहाँ से निकल जाता है। जैसा कि मैं पहले ही बताया, A L C L three aluminium trichloride एक लुईस एसिड है, अर्थात इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है। आइल क्लोराइड में जो क्लोरीन एटम है वो सी एल माइनस के रूप में, अर्थात कार्बन का इलेक्ट्रॉन लेकर सी एल माइनस के रूप में निकलता है in the presence of aluminium trichloride, क्योंकि मैंने पहले ही बताया एल्युमिनियम ट्राइक्लोराइड एक लुईस एसिड है और उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है। अपने इलेक्ट्रॉन को कमी को पूरा करने के लिए वह क्लोरीन को सी एल माइनस के रूप में वहाँ से निकालता है। इसके कारण हमारा इलेक्ट्रोफाइल का फॉर्मेशन होता है C H three C double bond O. यह इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा बेंजीन रिंग पे। क्लोरीन सी एल माइनस के रूप में निकला था वो A L C L three के साथ मिलकर A L C L four का निर्माण करता है। सेकेंड स्टेप में हमारा इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम पे, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल के पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है और इलेक्ट्रोफाइल उस सिस्टम पर अटैक करता है जो सिस्टम इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम होता है। बेंजीन के पास तीन पाई बॉन्ड है, अर्थात सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है।
तो हमारा इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा बेंजीन रिंग पे। या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हैं, जो हमारा इलेक्ट्रोफाइल है उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है और ये इलेक्ट्रोफाइल उस सिस्टम पे अटैक करेगा जहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिच सिस्टम हो। हमारे बेंजीन के पास तीन पाई बॉन्ड है, अर्थात सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, तो हमारा जो बेंजीन है वो एक न्यूक्लियोफाइल की तरह व्यवहार करेगा और हमारा जो इलेक्ट्रोफाइल है वो न्यूक्लियोफाइल के जाके अटैक करेगा। जैसे ही इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है बेंजीन रिंग पे, कार्बोनियम आयन का निर्माण होता है। इस रिएक्शन में कार्बोनियम आयन का निर्माण एक इंटरमीडिएट रिएक्शन है। जैसे ही इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा बेंजीन रिंग पे, बेंजीन रिंग की एरोमेटिसिटी खो जाती है। बेंजीन अपने एरोमेटिसिटी को गेन करने के लिए अपने रिंग से जो हाइड्रोजन है उसका रिमूवल करेगा अगले स्टेप में। इस रिएक्शन के थर्ड स्टेप की बात करें तो इस स्टेप में जो कार्बोनियम आयन था, अर्थात पॉजिटिव चार्ज जो डेवलप हुआ था कार्बन पर, जिसके कारण बेंजीन की स्टेबिलिटी लॉस हो गई थी, बेंजीन अपने स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए अपने रिंग से एक हाइड्रोजन का रिमूवल करेगा एवं हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन बेंजीन को डोनेट करके H plus के रूप में बाहर निकलेगा। हाइड्रोजन ने जो इलेक्ट्रॉन डोनेट किए बेंजीन रिंग को, वो इलेक्ट्रॉन का इस्तेमाल करके बेंजीन पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का फॉर्मेशन करेगा, जिससे इलेक्ट्रॉन का डीलोकलाइजेशन होगा और बेंजीन की एरोमेटिसिटी मेंटेन होगी और बेंजीन स्टेबल होगा। सही हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन बेंजीन रिंग को डोनेट करके H plus के रूप में बाहर निकलेगा, वो hydrogen A L C L four negative के साथ जाकर अटैच होगा और एच सी एल का निर्माण करेगा। साथ ही A L C L three इस रिएक्शन में कैटालिस्ट है, अर्थात वो बाहर हो जाएगा इस रिएक्शन से। A L C L three किसी भी प्रकार का बाद में प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं करेगा। एच सी एल का निर्माण होगा बाई प्रोडक्ट में और हमारा जो प्रोडक्ट है एसीटोफिनोल का निर्माण होगा। एसीटोफिनोल एक प्रकार का एरोमेटिक कीटोन है, आप देख पा रहे होंगे इस रिएक्शन में।